Hello everyone and welcome to ABC classes तो देखे ये आपकी project file है इस project file को complete करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना नाम लिखना है यहाँ class लिखनी है यहाँ section लिखना है यहाँ subject और यहाँ पर school का नेम ठीके? तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे यह perimeter कैसे find करते हैं? perimeter क्या होता है? किसी भी plane figure का perimeter होता है वो क्या होता है और उसको कैसे find करते हैं? ठीके? तो आईए शुरू करते हैं तो देखे इस file के साथ में आपको यह कुछ plane figures दी जाएंगी ठीके? देखे यह plane figures हैं कुछ और यह साथ में एक copy है ठीके? तो आईए देखे perimeter के बारे में आज़म शुरू करते हैं ठीके? ओके? तो देखे पेरिमीटर का मतलब होता है the total length of the outer boundary of any figure or shape is called perimeter क्या मतलब इसका? जैसे कि अगर हमारे पास में यह एक plane figure है यह क्या है? एक plane figure है इस plane figure की यह जो outer boundary हमें नज़र आ रही है इसकी जो पूरी total length होगी उसको हम क्या कहेंगे? perimeter कहेंगे आप कोई सा भी shape ले लीजे जैसे for example अगर हम यह shape लेते हैं ठीके? तो इसके अंदर आपको इसकी यह जो outer boundary नज़र आ रही है ठीके? यह जो इसकी outer boundary की यह जो भी total length होगी उसको हम क्या कहेंगे? perimeter कहेंगे perimeter का मतलब क्या है? sum of all sides perimeter का मतलब क्या है? sum of all sides यानि सारी sides का sum total length ठीके? of the outer boundary of any figure or shape is called perimeter ठीके? तो perimeter का मतलब क्या है? कि अगर हम किसी भी plane figure की सारी sides को उसकी outer boundary की हर एक side को अगर हम add कर देंगे तो जो चीज़ हमें मिलती है उसको हम क्या कहते हैं? perimeter कहते हैं ठीके? अब देखिए जैसे हमारे पास में ये एक figure है हमें इसका perimeter find करना है ठीके? तो देखिए हमने इसकी चारो corners को नाम दे दिया A, B, C, D ठीके? अब हम इस figure का perimeter find अगर करेंगे तो हम इसकी इन चारो sides का measurement निकालेंगे पहले ठीके? तो हमने ये side ली A, B तो A, B का जो measurement है वो आ रहा है हमारा 9.5 cm ठीके? फिर हम BC calculate करते हैं BC को measure करेंगे हम तो ये भी 9.5 cm आ रहा है फिर हम CD निकालेंगे तो CD भी हमारा 9.5 है और फिर हम ये DA या AD side निकालेंगे तो ये भी हमारी 9.5 cm आ रही है ठीके? तो इस figure की 4 side 9.5 cm की आ रही है तो इसका perimeter निकालने के लिए हमें इन 4 sides को plus करना है ठीके? तो देखिए A B हमारा कितना आया? 9.5 cm BC भी कितना आया? 9.5 cm CD भी कितना आया? 9.5 cm और DA भी कितना आया? 9.5 cm ठीके? तो perimeter पता करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? इनकी 4 sides को plus करना है यानि कि तो 4 sides हमारी निकल कर आई है इनको हम क्या कर देंगे? एड़ कर देंगे तो A B की length हमारी कितनी आया है? 9.5 BC भी कितना आया? 9.5 प्लस 9.5 प्लस 9.5 ठीके? तो इन 4 ओं को जब हम प्लस कर लेंगे तो हमारा perimeter आ जाएगा 38 cm ठीके? अब देखे इसके अलावा जैसे अगर हम कोई और plain figure ले ले जैसे अगर हमने ये एक plain figure ले ली ठीके? तो आपको करना यह क्या है? फाइल के अंदर आपको इस plain figure को left hand side पर इस तरह से paste करना है और right hand side पर उसका measurement लिखना है और इसका perimeter find करना है ठीके? left hand side पर आपको इस figure को paste करना है और right hand side के उपर इसका measurement लिखना है और इसके सारी sides को प्लस करके उसका perimeter find करना है ठीके? एक और example लेते हैं तो देखे जैसे हमने ये एक plain figure ली इसकी sides को भी हमने नाम देद रख्या है A, B, C, D ठीके? तो इसके हम measurement करेंगे तो देखे ये A, B हमारी आ रही है 3.5 cm ठीके? तो हम यहाँ पर लिख लेंगे A, B हमारा कितना आ गया? 3.5 cm ठीके? फिर हम इसका B, C का measurement करेंगे ये आ रहा है हमारा 5.5 तो B, C आ गया हमारा 5.5 cm ठीके? फिर हम निकाल लेंगे CD तो देखे CD की length आ रही है हमारी 3.5 cm और फिर हम निकाल लेंगे AD तो AD की length आ रही हमारी 5.5 cm ठीके? अब हम इन सब को plus कर देंगे तो AB की जगा पर लिखेंगे 3.5 BC की जगा पर 5.5 CD की जगा पर 3.5 और AD की जगा पर 5.5 ठीके? इन सब को अब हम प्लस कर देंगे तो इसका जो measurement आएगा वो कितना आ जाएगा? 18 cm तो इस तरह से हमें इस figure का perimeter मालम पड़ गी ठीके? तो इस तरह से आपको अपनी project file को complete करना है ताहरेगा की में तो इस ते किका का है तो इस घाएगा